सब्सक्राइब कीजे टेक्ट सपोर्ट दी इन्वेंटर चैनल को के जो की लड़की यूज़ कर रहे हैं और वो DP पर यानि प्रोफाइल विच्छ पे कुछ ऐसी फोटो लगाते हैं लड़कियों की जो की मेभी कोई मॉडल हो इतनी फेमस ना हो और हम उसको बाइफेस ना जानते हो तो हम कैसे identify कर सकते हैं कि यह account fake है या फिर नहीं उसके लिए आपको वो DP को save करना है अपने phone में उस picture को फिर आपको जाना है Google पे यह नहीं जो Google का search engine में आपको जाना है PC से अगर आपके पास PC नहीं है तो आप phone में जा सकते है Chrome में और request desktop site कर सकते है then उपर से आपको जाना है images में और वहाँ पे आपको एक camera का icon दिखेगा search bar में उस पे click करना है आपको उस photo को select करना है जो हमने save की थी अभी then आपको search पे click करना है और फिर आपको वो result दिखाएगा जैसे कि for example यहाँ पे दिखा रहा है कि यह जो picture है वो किसी Radhika C8 नाम की है जो की में भी कोई model हो सकती है और next जो है वो actually trick नहीं है एक feature है जो आपके Facebook app में है बट शायद आपको उसके बारे में नहीं पता है या फिर आप उसे use नहीं करते है तो इसका नाम है नहीं है by friends और इसको यूज करने के लिए आपको अपने phone के location services को on करना होगा then आप check कर पाएंगे कि आपके location के आस पास में कौन कौन से आपके friends है then आप चाहे तो उसे मिल सकता है catch up कर सकता है और आप चेक कर सकते है कि आपके कौन कौन से friend travel कर रहे है और अगर आपके friends है जो बहार रहते हैं किसी हो city में तो उस particular city में वह किस location पर है और basically कहां पर है आप चेक कर सकते है इस useful future का use कर के और अगर आपको उनसे मिलना है तो side में जो hand का icon है shake करने का उस पर आप click कर सकते है फिर उसको notification जाएगा वो अगर चाहेगा तो वो भी same चीज़ करेगा और फिर आप catch up कर सकते है that means मिल सकते है तो basically एक बहुत ही useful future हो सकता है अगर आप उसे start करें use करना और यह आपकी Facebook app में already है और next week जो है वो actually useful हो कि उन लोगों के लिए जिनके पास जो phone है उसमें इतनी RAM नहीं है या फिर वो एक budget friendly phone है और आपको वो Facebook के जो heavy apps है messenger app है वो आप install नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक report भी निकली है यह website से कि Facebook app जो है और messenger app जो है वो आपके phone की सबसे जादा battery और data खाती है यानि की eat करती है और अगर आपके phone में वो install आप नहीं कर सकते हैं और save करना चाते हैं data को तो आप कैसे save कर सकते हैं एक app है जिसका नाम है swipe उसका link मैं आपको नीचे description में दे दूँगा तो आप उसको install कर सकते हैं play store से swipe app है 3MB size की यह app है जो आपको similar almost similar user interface provide करेगी जो Facebook देता पूरा Facebook आप use कर पाएंगे और अपने phone का data और battery भी save कर पाएंगे और next जो है वो यह कि आप कैसे Facebook पे blank status पोस्ट कर सकते हैं तो उसके लिए बहुत है simple है आपको एक simple सा छोटा सा code enter करना है जो कि आपको screen पर दिख रहा है add bracket करके code है यह आपको enter करना है यह आपको enter करना है कि आप कैसे किसी Facebook पोस्ट को या फिर Facebook पे photo को कुछ भी basically किसी Facebook पोस्ट को कैसे schedule कर सकते है ताकि वो अपने आप पोस्ट हो जाए जो भी आपने time set किया है और आप कैसे किसी Facebook पोस्ट का analytics check कर सकते है यानि कि कितने clicks आया है, likes आया है, engagement है, लोगो कि कितनी उस post के regarding जो कि अगर आपके पास कोई Facebook पेज है तो आपको ये features मिलते हैं, बट एक normal account में आपको ये features नहीं मिलते हैं, तो वो आप कैसे ला सकते हैं, आपको again एक छोटी सी app install करने की जिसका नाम है Buffer, again Buffer app का link में आपको नीचे दिया है, description में, आप उसको install कर सकते हैं, और ये app सिर्फ Facebook पे नहीं, Twitter पे भी काम करती है, और भी काफी जगाएं, Instagram पे भी काम करती है, तो उसके बाद आप वहां से Facebook पे post schedule कर सकते हैं, आप photos भी select कर सकते हैं, जो भी basically Facebook की post होती है, वो आप ready कर सकते हैं, और फिर आपको time select करना है, date select करनी है, और फिर वो post जो है, वो automatically उस time पे post हो जाएगी, आपको internet connection की ज़रुवत भी नहीं, आप internet connection बंद कर सकते हैं, और उसके बाद, उपर left side में जो menu है, वहां से आप check कर पाएंगे, कि उस post पे कितने clicks आएं, likes आएं, बाकी सब को जो analytics है, वो सब आप check कर पाएंगे, तो basically बहुत ही useful यह app है, अगर आप Facebook को थोड़ इनके phone में खुला छोड़ दिया है, और आप logout करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं, within few seconds आपके खुद के phone से ही, for example, यहाँ पे मैंने Opera Mini में अपना CM account खोल रखा है, तो अगर मुझे उसको logout करना है, बिना Opera Mini में जाए, तो मैं आपको उसको कर सकते हैं, अपने Facebook app के through भी, उसके लिए जाना है मुझे अपने Facebook account की settings में, account settings में, then security में, then आपको नीचे का option में लेगा, where you are logged in, वहाँ आपको click करना है, और फिर वहाँ पे आप सारे जो sessions हैं, वो देख सकते हैं, कि आपने कहां कहां पे अपना Facebook account खुला छोड़ रखा है, side में cross का icon है, X का icon है, आप simply log out कर सकते हैं, within few seconds, जहां से भी आपको करना है, किसी भी phone से, और next thing जो है, वो basically थोड़ी से interesting है, उसके थुरू आप अपने friends के साथ prank कर सकते हैं, तो यह है क्या, आप story बना के कुछ post कर सकते हैं, status अपने account पे या फिर message कर सकते हैं, like for example के लिए, कि आज मुझे किसी क phone मिला road पे, and उसमें एक Facebook account खुला हुआ था, और उसका जो link है, वो यह है, तो आपको एक link लिखना होगा वापे, जो कि होगा facebook.com slash profile.php question mark equals to, कुछ भी आपको randomly वापे numbers add करने हैं, जो आपका मन चाहे, और फिर कोई भी उस link पे click करेगा, तो उसकी खुद की profile खुल तो basically जो सामने वाला बंदा है, वो prank हो जाएगा, कि वो सोचेगा कि मैंने ऐसा कब किया, if you know what I mean, right? और next week जो है वो यह है कि आप कैसे अपने profile पे आपके दूसरे social media accounts के tab को add कर सकते हैं, जैसे कि facebook के अलावा जो है, snapchat, twitter, instagram और वाखी सब youtube etc, तो वो सब आप कैसे add कर सकते हैं, उसके लिए simple है काफी आपको जाना है about section में, then more about you, और नीचे आपको एक option मिलेगा, जो कि ये contact info का, वहाँ पे आपको edit करना है, और फिर आप आपके जो favorite social media handles है, जो हाँ पे आप use करते हैं, जो आप instagram, snapchat वगरा, उनके आपको username enter करके, simple तरीके से, then आप जो tabs है, या फिर जो आप कैसे है, tiles है, वो add कर सकते हैं, अपनी facebook profile पे, और next इक जो है, वो यह है, कि आप कैसे किसी facebook post को, या फिर facebook पे link को कोई भी, कैसे उसे save कर सकते है, future में access करने के लिए, तो उसके लिए, जो post के side में arrow का icon है, वहाँ click करना है आपको, और top पे आपको option मिलेगा, save post का, या फिर save link का, whatever, वहाँ पे आपको click करना है, और फिर वो post जो है, वो save हो जाएगी, आप उसे future में access कर पाएंगे जल्दी से, तो शायद आपको इस save वाले button के बारे में पता हो, बट आप इसे use नहीं करते हैं, क्योंकि कई बार हमासे ऐसा होता है, कि कोई post है, हमें बहुत पसंद आती है, और हम चाहते है कि इसे बाद में हम पढ़ पाएं, बट obviously सारा time तो या आपके home page प को पता हो, बट कुछ लोग अभी भी हैं जिनको पता नहीं है, तो वो यह है कि आप कैसे अपनी जो Facebook profile है, उस पर जो wall होती है, उसको lock कर सकते हैं, ताकि आपके friends उस पर कुछ भी post ना कर पाएं आपकी profile पे, तो उसके लिए जाना है आपको अपने Facebook account की settings में, then timeline and tagging में, Facebook जो है, वो basically useful होगी, उन लोगों के लिए जो use करते हैं Facebook को अपने PC में या फिर laptop में, तो एक extension है, Chrome extension, जो कि आप install कर सकते हैं, अपने Chrome browser में, जिसका नाम है Flatbook, तो Flatbook extension का link में आपको दिया है नीचे description में, तो वहां से आप install कर सकते हैं उसको अपने Chrome browser में, और फिर आपका जो UI user interface, Facebook देखने का वो पूरा बदल जाएगा, थोड़ा सा और दिखने में अच्छा हो जाएगा, और आपको उसमें काफी options भी मिलते हैं, left side में जो की है, एक है option में आपे कि आपकी profile कौन कौन ओफनली देखता है या फिर visit करता है, वो आप check कर सकते हैं, और एक option है, articles read क कर सकते हैं, Facebook के अंदर से ही, और वो भी category wise, आप select कर सकते है, category music technology, जो भी आपकी, मैंने select कि यहाँ पर tech, फिर मैंने select किया tech crunch, जो website है, मेरी favorite, उसके बाद मैं articles को read कर सकता हूँ, अपने हिसाब से, जो मुझे पढ़ने हैं, उनके latest, so yeah guys, यह थी कुछ amazing Facebook tips and tricks, जो आपको definitely try क अगर आपको यह वीडियो बसंदा है, तो please इस वीडियो को like करना, share करना अपने friends के साथ जो Facebook यूज़ करते हैं,